Dear students, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Manhole की drawing. तो Manhole होता क्या है, सबसे पहले मैं आपको इसके बारे में बता दूं। जो भी हमारे सीवर पाइप होते हैं उनकी साफ सफाई के लिए उसमें जो भी हमारे मजदूर होते हैं या जो भी सफाई कर्मचारी होते हैं उनके प्रवेश करने के लिए एक होल बनाया जाता है जिससे होकर वो सीवर लाइन में प्रवेश करते हैं। उस होल को हम लोग Manhole के नाम से जानते हैं। तो ये जो Manhole होता है इसका क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे शो हो रहा है। क्वेश्चन में दिया है जो डेप्थ होती है Manhole की, जो गहराई है Manhole की, वो 2.6 मीटर कहाँ से है, तो ये सीवर लाइन के ऊपर से है। उसके बाद इंटरनल डायामीटर दिया है Manhole का 1.4 मीटर। उसके बाद आरसीसी सीवर पाइप जो दिया है वो 200 एम एम डायामीटर का है। उसके बाद उसमें से जो ब्रांच सीवर पाइप निकला है वो 45 डिग्री सेंटीग्रेड पर झुका हुआ है और वो कितने का है, 100 एम एम डायामीटर का है। तो आइए इस प्रकार से हम लोग क्या कर लेंगे, जो इसका प्लान और सेक्शनल एलिवेशन है इसको हम लोग खींच लेंगे। तो सबसे पहले हम लोग प्लान खींचना स्टार्ट करेंगे। तो आइए प्लान खींच लेते हैं इसका। तो जो हमारा डायामीटर दिया है, आंतरिक डायामीटर या आंतरिक व्यास जो दिया है वो 1.4 मीटर है। स्केल की बात करेंगे तो हम लोग स्केल ले लेंगे वन रेशियो ट्वेंटी की, वन रेशियो ट्वेंटी की स्केल हम लोग ले लेंगे और उसी स्केल पर इसको ड्रा करेंगे। तो वन रेशियो ट्वेंटी का जो स्केल है इस पर जब हम 1.4 मीटर को चेंज करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा, ये आपको दिखाई दे रहा है 1.4 मीटर में है तो सेंटीमीटर में बदलने के लिए 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे, इतना आ गया। और फिर इसमें स्केल जो है 20 का है तो 20 से हम लोग डिवाइड कर देंगे तो ये हमारा 7 सेंटीमीटर आ गया। कितना आ गया, 7 सेंटीमीटर। ये हमारा व्यास आ गया, जो इंटरनल डायमीटर है वो आ गया। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, जो व्यास है इसको जब आधा करेंगे तो ये हमारी रेडियस होगी। जब इसको 2 से भाग देंगे तो ये 3.5 सेंटीमीटर हमारी क्या आ जाएगी, रेडियस आ जाएगी। तो 3.5 सेंटीमीटर रेडियस का हम लोग क्या कर लेंगे, एक वृत्त बना लेंगे। तो आइए 3.5 सेंटीमीटर रेडियस का एक हम लोग इसमें वृत्त बना लेते हैं। ये आपको दिख रहा है, मैंने 3.5 ये लिया और इस प्रकार से हम इसको क्या कर देंगे, खींच देंगे। ये, ये 3.5 का एक हम इस प्रकार से गोला खींच देंगे, एक सेंटर पॉइंट मान के। ये हमने सेंटर पॉइंट इसमें मान लिया था। इसके बाद क्या करेंगे, इसके बाद जो इसकी दीवार है वो हम लोग 200 एम एम मान लेंगे। जो हमारी ये मोटाई है इसको, इसकी दीवार की, उसको मान लेंगे कितना, 200 mm। तो 200 mm को स्केल पर चेंज करेंगे, 200 mm को हम लोग क्या कर लेंगे, स्केल पर चेंज कर लेंगे। 200 डिवाइड कर देंगे 20 के स्केल से, ये 10 mm या 1 सेंटीमीटर आ गया। तो इसी में 1 सेंटीमीटर और हम लोग क्या कर लेंगे, इसी में 1 सेंटीमीटर और बढ़ा लेंगे। तो साढ़े तीन था तो ये कितना हो जाएगा, साढ़े चार हो जाएगा, 1 सेंटीमीटर और इसमें बढ़ाएंगे तो, तो ये कितना आ जाएगा, ये इस प्रकार से 1 सेंटीमीटर। और इसका एक और गोला हम लोग इसके चारों तरफ क्या कर लेंगे, खींच लेंगे, ये इस प्रकार से ये हमने खींच लिया। उसके बाद इसके नीचे 12 mm का प्लास्टर है, इसके आंतरिक जो सतह है, इसके आंतरिक सतह में 12 mm का प्लास्टर है, तो 12 को स्केल पर चेंज कर लेंगे, डिवाइडेड बाई 20 mm में है तो 0.6 mm, यानी कि 1 mm से भी कम आया। तो इसी में बिल्कुल चिपका हुआ क्या कर देंगे, इसको भी बना देंगे, बिल्कुल इसी में सटा हुआ इसको भी क्या कर देंगे, इस प्रकार से बना देंगे। ये आपको दिख रहा है कि 1 mm से भी कम आया है, तो इसलिए हम लोग क्या कर लेंगे, इसी में ये बिल्कुल सटा हुआ इसको बना देंगे। ये जो हमारा प्लास्टर है, ये कुछ इस प्रकार से प्लास्टर आपको दिखाई देगा। इसके बाद क्या करेंगे, इसके बाद इसके चारों तरफ हम लोग पुनः जो इसकी दीवार है फाउंडेशन की, वो बना लेंगे। तो इसके चारों तरफ हम लोग फाउंडेशन मान लेते हैं कितने का, 200 mm का। इसके चारों तरफ फाउंडेशन 200 mm का, स्केल पर 200 mm को चेंज अभी हमने किया था तो कितना आया था, वो आया था आपका 1 सेंटीमीटर। तो यहाँ से 1 सेंटीमीटर और इस साइड में ये, और फिर यहाँ से भी 1 सेंटीमीटर इस साइड में पॉइंट कर लेंगे। यहाँ से हमने 1 सेंटीमीटर इस साइड में पॉइंट कर लिया और इसी को क्या कर लेंगे, इस प्रकार से मिला लेंगे। तो आइए मिला लेते हैं। और ये चूंकि फाउंडेशन है तो इसको हम लोग डॉटेड दिखाएंगे। उसके बाद इसमें जो सीवर पाइप 200 mm का है इसको लगा लेंगे। तो 200 mm को अभी हमने स्केल पर चेंज किया था तो कितना आया था, 1 सेंटीमीटर। तो यहाँ से सेंटर से 1 सेंटीमीटर यानी कि सेंटर से 5 mm ऊपर और 5 mm नीचे हम लोग क्या कर लेंगे, पॉइंट कर लेंगे। और इसी का हम लोग क्या कर देंगे, इस प्रकार से ये जो सीवर पाइप है, जो मेन सीवर पाइप है, इसको इस प्रकार से हम लोग क्या कर देंगे, बना देंगे ये। और ठीक इसी प्रकार यहाँ भी खींच लेंगे इसको इस प्रकार से, इस साइड में यहाँ पे इस प्रकार से हम लोग क्या कर देते हैं, इसको कंटिन्यूअस कर देते हैं।
जो पाँच सौ एम डायमीटर मान लेंगे। तो Manhole कवर 500 सौ एम डायमीटर का है, तो 500 सौ एम को स्केल पर चेंज करेंगे, ये आपका 500 डिवाइड कर देंगे 20 के स्केल पर, तो ये 25 एम एम आ गया और 25 एम एम ये इसका डायमीटर आ गया, किसका, Manhole कवर का। तो ये व्यास है 25 एम एम स्केल पर, तो इसका रेडियस लेंगे तो रेडियस आधा हो जाएगा, तो आधा के लिए दो से डिवाइड करेंगे तो 12.5 एम एम आ जाएगा। तो 12.5 एम एम हम लोग क्या कर लेंगे, इस पे ले लेंगे। ये आपको दिख रहा है, इस पे हम लोग 12.5 एम एम ये ले लेंगे ये, और 12.5 एम एम लेके क्या कर लेंगे, यहां से बिल्कुल इसको टच करता हुआ ये इस प्रकार से हम लोग, सॉरी, इस प्रकार से डॉटेड दिखा देंगे। ये डॉटेड खींच लेंगे किसको, जो हमारा Manhole कवर है इसको। डॉटेड इसलिए कि ये हमें एक्चुअल में दिखाई नहीं देगा, ये हमें वास्तव में दिखाई नहीं देगा, तो इसलिए हम लोग इसको क्या कर लेंगे, इस प्रकार से डॉटेड खींच लेंगे। ये आपको दिख रहा है, मैंने डॉटेड खींच लिया है इस प्रकार से। ये जो हमारा Manhole का कवर है ये है। उसके बाद यहीं पे हम लोग क्या करते हैं, एक ब्रांच सीवर पाइप लगा देते हैं। कितने एंगल पे, 45 डिग्री एंगल पे। जो हमारा मेन सीवर पाइप है इससे 45 डिग्री एंगल पे हम लोग ब्रांच सीवर पाइप लगाते हैं। तो आइए यहाँ से 45 डिग्री एंगल पे ये हम लोग ब्रांच सीवर पाइप लगा देते हैं। तो जो हमारा ब्रांच सीवर पाइप होता है उसका डायमीटर कितना दिया है, 100 एम एम। 100 एम एम को स्केल पर चेंज कर लेंगे, 100 डिवाइडेड बाई 20, ये आपका आ गया 5 एम एम। तो 5 एम एम का मतलब क्या हुआ, 5 एम एम का मतलब ये हुआ कि आधा उसका क्या हो जाएगा, उसका आधा जो हम लोगों का होगा वो हो जाएगा ढाई एम एम। तो ये ढाई एम एम का क्या कर लेंगे, यहां से इस प्रकार से, और यहां से क्या कर देंगे, ये 5 एम एम का जो हम लोगों का होता है ये इस प्रकार से Manhole, Manhole के जो मेन सीवर पाइप है इसी में से क्या कर देंगे, ब्रांच सीवर पाइप को भी हम लोग बिछा देंगे। ये इनलेट है, इनलेट से पानी इस साइड में जा रहा है इस प्रकार से, और इसमें से जो भी जो हमारा ब्रांच सीवर पाइप है इसमें से भी इस प्रकार से पानी क्या होता है, जाता है इस प्रकार से, और ये आउटलेट से पानी क्या हो जाता है, बाहर की तरफ निकल जाता है, ये इस प्रकार से। उसके बाद क्या करते हैं, इसमें हम लोग रंग्स लगा देते हैं। रंग्स क्या होते हैं, एक प्रकार की सीढ़ी होती है जिससे हम लोग क्या करते हैं, Manhole में प्रवेश करते हैं या Manhole से बाहर निकलते हैं, उसे हम लोग सीआई रंग बोलते हैं। सीआई मीन्स कास्ट आयरन रंग बोलते हैं। तो उसको हम लोग बना लेंगे। तो आइए बना लेते हैं। तो उसको हम लोग इस प्रकार से बनाते हैं। वो जो होती है वो लगभग 300 सौ एम एम की होती है। तो 300 एम को स्केल पर चेंज करेंगे तो डेढ़ सेंटीमीटर आ जाएगा। तो ये डेढ़ सेंटीमीटर की होती है, ये इस प्रकार से।
और ये पचास एम एम यहाँ से होती है तो पचास एम एम को स्केल पर जब चेंज करेंगे तो आ गया हमारा कितना, पचास एम एम को जब स्केल पर चेंज करेंगे तो हमारा आ जाएगा दो दशमलव पाँच एम एम। कितना आ जाएगा, या एक सौ पचास को स्केल पर जब चेंज करेंगे तो ये साढ़े सात आता है। तो इस प्रकार से हम लोग इसको खींच लेते हैं। ये यहाँ पे पॉइंट कर लेंगे और एक पॉइंट यहाँ पे कर लेंगे और ये हमारा इस प्रकार से होता है। ये ये लगभग दो एम एम मोटाई के होते हैं कितने, इसको एक एम एम मोटा मान लेते हैं। ये ये सी आई रंग्स होते हैं। यहाँ से लेके यहाँ तक कितना है तो ये तीन सौ है और यहाँ से लेके यहाँ तक डेढ़ सौ है और इसकी जो मोटाई है ये, ये आपकी एक एम एम हमने ले लिया है। ठीक इसी प्रकार Manhole कवर के दूसरे साइड में भी इसको हम लोग बना लेते हैं। Manhole साइड कवर के दूसरे साइड में भी हम लोग इस प्रकार से इसको बना लेते हैं। तो आइए बना लेते हैं। ये ये आपका इस प्रकार से होता है। यहाँ से लेके यहाँ तक आपका डेढ़ सौ एम एम होता है और यहाँ से लेके यहाँ तक तीन सौ एम एम होता है। तो इस प्रकार से जो हम लोगों का ये प्लान है ये लगभग कंप्लीट हुआ। ये जो हम लोगों का प्लान है ये लगभग क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। तो आइए इसकी डायमेंशनिंग कर लेते हैं। ये होता है, ये होता है दो सौ, ये भी होता है दो सौ, ये होता है एक दशमलव चार मीटर, ये भी दो सौ, ये भी आपका दो सौ होता है, ये भी दो सौ होता है, ये भी दो सौ होता है और ये आपका एक दशमलव चार मीटर, ये दो सौ और ये भी आपका दो सौ होता है। उसके बाद पाइप होता है, पाइप का जो हमारा डायमीटर होता है ये भी दो सौ एम होता है। ये हमारा इनलेट होता है, ये क्या है इनलेट, और ये क्या होता है, ये आउटलेट होता है, ये हमारा आउटलेट होता है। उसके बाद खींचना करेंगे, पाइप खींचना लेते हैं।
इस तरह से ये होता है, ये होता है, ये होता है, ये पचास होता है, और यहाँ से लेकर यहाँ तक ये आपका तीन सौ होता है। ये ये डायमीटर होता है पाँच सौ होता है, और इसका डायमीटर होता है ये, ये होता है एक दशमलव चार मीटर है। ये आपका पाँच होता है हंड्रेड आएगा, और ये आपका मेन सीवर पाइप होता है दो सौ आएगा। और इस तरह से, और इस तरह से हमारा प्लान है ये कंप्लीट होता है। तो आइए अब इसकी हम लोग और ये इस प्रकार से जो हम लोगों का प्लान है ये कंप्लीट होता है। तो आइए मैं एक बार फिर से इसके बारे में आपको बता देता हूँ। सबसे पहले हमने क्या किया, एक दशमलव चार मीटर का रेडियस लेकर और एक वृत्त खींच लिया। उसके बाद हमने क्या किया, उसके बाद उसकी वाल खींच लिया दो सौ एम एम की। उसके साइड में हमने दो सौ एम एम की ये फाउंडेशन खींच लिया चारों तरफ। उसके बाद सेंटर से पाँच एम एम ऊपर पाँच एम एम नीचे दो सौ एम एम का हमने क्या कर लिया, पाइप बना लिया। उसके बाद इसी में हमने एक Manhole का कवर बना लिया। ये हमारा क्या होता है, Manhole कवर होता है, इसको हमने बना लिया। और उसके बाद इसमें सी आई रंग्स बना लिए। ये हमारे क्या होते हैं, सी आई रंग्स होते हैं, और ये हमारा Manhole कवर होता है, इसको हमने बना लिया। और इस प्रकार से जो हमारा प्लान है ये कंप्लीट हुआ। तो आइए अब हम लोग क्या कर लेते हैं, इसका सेक्शनल एलिवेशन खींच लेते हैं। तो आइए सेक्शनल एलिवेशन इसका हम लोग खींच लेंगे। तो उसके लिए क्या करेंगे, सबसे पहले सभी लाइनों का प्रोजेक्शन खींचेंगे।
इस तरह से। ये मैं थोड़ा इसको ऊपर करूंगा अपने को और अपने को ताकि आपको क्लियरली दिखा सकूं। इस तरह से।
इसके बाद drawing को बनाना स्टार्ट करेंगे अब। तो सबसे पहले हम क्या कर लेंगे, यहाँ पर जो हमारी फाउंडेशन है ये इस प्रकार से यहाँ एक लाइन खींच लेंगे, इस प्रकार से यहाँ एक लाइन खींच लेंगे। और उसके बाद यहीं पर जो हमारा सीवर पाइप होता है इसको बना लेंगे। तो ये जो हमारा सीवर पाइप होता है इसको हम लोग बना लेंगे।
इस प्रकार से। सीवर पाइप की जो थिकनेस है इसको भी हम लोग बना लेंगे। थिकनेस इसकी जो होती है लगभग 20 एम एम, तो स्केल पर चेंज करेंगे तो एक एम एम के बराबर आ जाएगा। तो यहाँ तक इसको इस प्रकार से हम लोग बना लेंगे। ये ये जो हमारी है ये थिकनेस है सीवर पाइप की। उसके बाद जो सीवर पाइप की डायमीटर है वो 200 एम एम स्केल पर चेंज किया था हमने, तो ये एक सेंटीमीटर के बराबर आया था। तो इसको भी हम लोग यहाँ पर क्या कर लेंगे, खींच लेंगे इस प्रकार से ये। और ये हम बना रहे हैं सेक्शन, जो जो सेक्शनल एलिवेशन है इसको हम लोग बना रहे हैं कहाँ, तो ये ये जो हमारा बिल्कुल सेक्शन है यहाँ पे बना रहे हैं। ये, ये यहाँ पे मान लेते हैं कि ये हमारा सेक्शन यहाँ पे हुआ है कुछ इस प्रकार से, यहाँ पर यहाँ पर सेक्शन हुआ है और इसी को हम लोग क्या कर रहे हैं, बना रहे हैं। ये एक सेक्शन है, ये हम लोग मान लेते हैं ए, और यहाँ पर एक सेक्शन है बी। तो ये ए बी पर हम लोग क्या कर रहे हैं, सेक्शन इसका खींच रहे हैं। तो इसकी, इसका मतलब ये हुआ कि आधा इसका हमने काट के निकाल दिया है, ये जो यहाँ से हमने सेक्शन किया आधा निकाल दिया, और आधा जब काट के देख रहे हैं तो कैसा दिखाई देगा उसी को हमें बनाना है। तो ये इसी प्रकार से जो हमारा ये पाइप है ये आधा कट जाएगा तो आधा इस प्रकार से हमें दिखाई देगा। तो इसको हम लोग क्या कर लेंगे, बना लेंगे। तो ये हम पाइप बना रहे हैं और उसके बाद पाइप की फिर एक एम एम लगभग इसकी मोटाई इसको भी खींच लेंगे लगभग इस प्रकार से। ये ये हमने खींच लिया। उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद यहाँ से वाल को थोड़ा सा ऊपर लेके जाएंगे इस प्रकार से। और यहाँ पर जो वाल होगी, यहाँ पर जो वाल होगी इसकी मोटाई 300 एम एम लेंगे। कितना, 300 एम एम। 300 एम एम को स्केल पर चेंज करेंगे, 300 डिवाइड कर देंगे 20 के स्केल से, 20 के स्केल से, तो ये हमारा आ जाएगा 15 एम एम। तो यहाँ से 15 एम एम की जो हमारी है ये ले लेते हैं, यहाँ पे हमने पॉइंट कर लिया। उसके बाद कितना ऊपर लेके जाएंगे तो 600 एम एम। 600 एम एम को जब स्केल पर चेंज करेंगे 20 के स्केल से तो ये 30 सेंटीमीटर सॉरी 30 एम एम हो जाएगा। तो यहाँ से 30 एम एम ऊपर जाएंगे, ये ये 30 एम एम ऊपर तक जो हमारी वाल होगी वो कितनी मोटी होगी, तो वो होगी हमारी ये 300 एम एम मोटी। ठीक इसी प्रकार से इस साइड में भी यहाँ पे पॉइंट कर लेंगे, यहाँ पर क्या कर लेंगे, पॉइंट कर लेंगे ये, और यहाँ से ऊपर जाएंगे कितना, ये इस प्रकार से।
और यहाँ से जो हमारा आया था डेढ़ के बराबर, इसको क्या कर लेंगे, पॉइंट करके और इसको खींच लेंगे ये इस प्रकार से, और इसको क्या कर देंगे, यहाँ पर मिला देंगे। ये हम यहाँ से कितना ऊपर गए थे, तो ये 600 एम गए थे। उसके बाद यहाँ से दो, दो मीटर ऊपर हमें जाना होता है, कितना, दो मीटर ऊपर। तो दो मीटर ऊपर जाने के लिए क्या कर देंगे, यहाँ से दो मीटर को जब स्केल पर चेंज करेंगे तो वो हमारा हो जाएगा लगभग दो मीटर, यानी कि 200 सेंटीमीटर डिवाइड कर देंगे 20 के स्केल पे, तो ये हमारा लगभग आ गया 10 सेंटीमीटर। तो 10 सेंटीमीटर यहाँ से और कितने कहाँ जाते हैं, ऊपर जाते हैं। ये हम 10 सेंटीमीटर ऊपर जाएंगे और यहीं पे क्या कर लेंगे, यहाँ तक हम लोग खींच लेंगे किसको, ये जो हमारी वाल होती है इसको इस प्रकार से इसको हम लोग खींच लेंगे, ये इस प्रकार से। और इस साइड में भी जो वाल है इसको यहाँ तक खींच लेंगे। उसके बाद यहाँ क्या करेंगे, यहाँ पर ये जो प्रोजेक्शन है हमारा, इसका जो हमारा Manhole कवर है, इसका जो प्रोजेक्शन है इसको लेते हैं, इसका जो प्रोजेक्शन है यहाँ पे पॉइंट कर लेते हैं ये, और यहाँ से इसको क्या कर देते हैं, यहाँ से इसको यहाँ तक मिला देते हैं। ये जो हमारा Manhole का कवर है यहाँ तक इसको हम लोग क्या कर देते हैं, मिला देते हैं। और यहाँ से इसको 200 एम एम यानी कि स्केल पर चेंज करेंगे 200 एम एम को तो लगभग एक सेंटीमीटर आएगा, एक सेंटीमीटर नीचे, नीचे तक इसको, या 250, तो 250 करेंगे तो ये इतना नीचे हम लोगों का आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे एक वाल बना देते हैं, जो हमारी वाल होती है वो 200 एम एम की होगी तो एक सेंटीमीटर आ जाएगा। यहाँ पे क्या कर देंगे, इसको इस प्रकार से बना देंगे। उसके बाद क्या करते हैं, यहाँ लगभग इसको दो सेंटीमीटर नीचे तक लेके जाते हैं, कितना, लगभग दो सेंटीमीटर नीचे तक इसको लेके जाते हैं इस प्रकार से। और यहाँ से ठीक यहीं से एक मीटर नीचे, एक मीटर को जब स्केल पर चेंज करेंगे, सॉरी वन मीटर यानी कि 100 सेंटीमीटर डिवाइड करेंगे 20 के स्केल पर तो ये 5 सेंटीमीटर आ जाएगा। तो यहीं से क्या करेंगे, 5 सेंटीमीटर हम लोग नीचे जाते हैं, 5 सेंटीमीटर नीचे जाते हैं और यहाँ पर पॉइंट कर लेते हैं। 5 सेंटीमीटर नीचे गए और यहाँ पे पॉइंट कर लिए और यहाँ तक इस वाल को हम लोग क्या कर लेते हैं, बना लेते हैं। यहाँ तक इस वाल को हम लोग बना लेते हैं। ये जो हमने पॉइंट किया था 5 सेंटीमीटर, ये यहाँ तक इसको क्या कर लेते हैं, बना लेते हैं। ये जो हमारी वाल है। और उसके बाद इसको यहीं पे मिला देते हैं। ये, ये जो हमारा है इसको यहीं पे क्या कर देते हैं, इस प्रकार से मिला देते हैं। तो इसको हम लोग एमडी से ही मिलाएंगे ताकि दोनों लाइनें एक दूसरे के क्या हों, बिल्कुल पैरेलल हों। इसके लिए हम लोग क्या कर लेंगे, इसको एमडी से ही बिल्कुल इस प्रकार से एमडी को कस के और यहाँ पे हम लोग इसको मिलाएंगे इस प्रकार से, और फिर से यहाँ पे इसको भी मिला देंगे ये, और फिर इसको क्या कर देंगे, यहाँ पर इसको ड्रा कर लेंगे इस प्रकार से। यहाँ इसको हम लोग क्या कर देते हैं, मिला देते हैं। और इसमें जो हमारा Manhole होगा, इसमें जो हमारा Manhole है इसको बना देते हैं। तो हमारा जो Manhole है ये इस प्रकार से पाँच एम एम का इसमें हम लोग क्या कर देते हैं, ये यहाँ पर Manhole कवर इस प्रकार से लगा देते हैं। ये हमारा पाँच एम एम का, ये कुछ अंदर तक इसको लेके जाते हैं, ये इस प्रकार से इसको हम लोग बना देते हैं इस तरीके से। और इसमें जो सीमेंट कंक्रीट होती है इसको लगभग एक, कितना, लगभग एक सेंटीमीटर तक क्या करते हैं, इसमें हम लोग इस प्रकार से सीमेंट कंक्रीट बिछा देते हैं। इसके बाद इसमें जो सीआई रंग्स होते हैं, ये जो सीआई रंग्स इसमें भी दिखाई देंगे, तो यहाँ से 450 एम एम की नीचे जाते हैं, 400 कितना 50, 450 डिवाइड कर देंगे 20 के स्केल पर, ये हमारा आ जाएगा बाईस दशमलव पाँच एम एम। बाईस दशमलव पाँच एम एम यहाँ से ऊपर से नीचे जाते हैं, कितना बाईस दशमलव पाँच ये। और यहाँ पे एक सीआई रंग्स बनाते हैं, यहाँ पे क्या करते हैं, एक सीआई रंग्स इस प्रकार से बनाते हैं। ये, ये हमारा सीआई रंग्स होता है, जो सीढ़ी होती है जिसके ऊपर से हम लोग इसमें प्रवेश करते हैं और फिर अंदर से क्या करते हैं, ऊपर की तरफ जाते हैं या बाहर निकलते हैं। और ये कितने की होती है, तो तीन सौ एम एम की होती है, तीन सौ एम एम की होती है। तो तीन सौ एम एम को स्केल पर चेंज करेंगे, ट्वेंटी से डिवाइड कर देंगे तो ये हमारा हो जाएगा पंद्रह एम एम। तो ये यहाँ से पंद्रह एम एम इस प्रकार से होती है। पंद्रह एम एम का आधा दीवार में रहेगा और आधा बाहर रहेगा। तो ये पंद्रह एम एम का आधा दीवार में हम कर लेते हैं और आधा बाहर इस प्रकार से। ये देखिए मैं इस प्रकार से बना रहा हूँ, ये आधा दीवार में और आधा बाहर, और वन एम एम इसकी क्या कर लेते हैं हम लोग, मोटाई ले लेते हैं इस प्रकार से। ये इस प्रकार से हम लोग ये सीआई रंग्स होते हैं इनको बना देते हैं। उसके बाद तीन सौ एम एम जगह छोड़ के पूरा नीचे तक बना देते हैं। तो तीन तीन सौ एम एम इसके बाद जगह छोड़ देते हैं और बना देते हैं। तीन सौ एम एम को स्केल पर चेंज करेंगे, डेढ़ सेंटीमीटर आएगा, यहाँ पे पॉइंट करेंगे और यहाँ पे एक सीआई रंग ठीक इसी प्रकार से बन जाएगा। ये इसी प्रकार से नीचे तक बना लेंगे। तो आइए बना लेते हैं। तो इस प्रकार से हमने सीआई रंग्स बना लिया। अब क्या करेंगे, अब इसके बाद इसके नीचे हम लोग फाउंडेशन बनाएंगे। तो आइए इसके नीचे हम लोग फाउंडेशन बना लेते हैं। तो इसके नीचे जो फाउंडेशन होती है, ये फाउंडेशन कंक्रीट सबसे पहले पचास एम एम की बनाते हैं। तो पचास एम एम का मतलब हो गया स्केल पर जब पचास एम एम को चेंज करेंगे तो हमारा हो जाएगा पचास डिवाइडेड बाई ट्वेंटी, ये दो दशमलव पाँच एम एम, लगभग तीन एम एम ले लेते हैं, लगभग तीन एम एम। और लगभग तीन एम एम का हमारा यहाँ पे क्या होता है, ये यहाँ से यहाँ तक ये कंक्रीट होती है one ratio two ratio four की, और उसके नीचे हमारी फाउंडेशन होती है यहाँ तक हंड्रेड एम एम की। ये हमारी क्या होती है, हंड्रेड एम एम की पूरी फाउंडेशन होती है, ये यहाँ से लेके यहाँ तक जो हमने प्रोजेक्शन खींचा था इसी पे इसको क्या कर लेते हैं, बना लेते हैं, ये इस प्रकार से।
यहाँ पे इसको हम लोग कंटिन्यूअस कर देंगे। जो हमारा पाइप होता है दूसरे साइड में भी इसको हम लोग क्या कर देंगे, कंटिन्यूअस कर देंगे। इस प्रकार से जो हम लोगों का पाइप होता है इसको, ये हम लोगों का फ्लो है, ये हमारा वाटर फ्लो है, इसको हम लोग दिखा देंगे यहाँ पर। और इस प्रकार से जो हम लोगों का सेक्शनल एलिवेशन है ये कंप्लीट हुआ। तो आइए इसमें जितने भी डायमेंशन हैं उनको दिखा लेते हैं।
और इस प्रकार से जो हमारा सेक्शनल एलिवेशन है ये कंप्लीट हुआ। आइए मैं एक बार आप फिर से आपको बता देता हूँ। सबसे पहले हमने एलिवेशन में क्या किया, सबसे पहले हमने एक यहाँ पे एक लाइन खींच लिया प्रोजेक्शन सबका खींच के, और उसके बाद यहाँ पे वाल को हमने बना लिया 600 सौ एम एम ऊपर तक, ये 300 सौ एम एम मोटाई की वाल, और उसके ऊपर 200 सौ एम एम मोटाई की वाल बना लिया। हमने क्या किया, 600 सौ एम एम ऊपर गए, ये वाल बना लिया 300 एम एम की, उसके बाद 200 एम एम वाली वाल को पूरा ऊपर तक 2 मीटर तक हमने बना लिया। उसके बाद यहाँ से यहाँ तक ये प्रोजेक्शन ले लिया हम लोग, ये जो Manhole कवर है इसका, और यहाँ से 200 एम एम नीचे गए, कितना 200 एम एम नीचे गए और इसको खींच लिए। उसके बाद यहाँ से 1 मीटर नीचे तक यहाँ पे इसको खींच लिया, नीचे से ऊपर तक कितना, ऊपर से 1 मीटर छोड़ के खींच लिया। उसके बाद यहाँ से लेके यहाँ तक इसको मिला दिया, और इसमें सबसे जो पहला रंग होता है 450 एम एम की दूरी पर बनाया जाता है। उसके बाद सभी रंग जो होते हैं यहाँ से 300 एम एम, यहाँ से 300 एम एम, ये देखिए दो रंग के बीच की दूरी 300 होती है, बस ऊपर वाले में क्या होता है 450 होता है। और रंग जो होते हैं यहाँ से लेकर यहाँ तक 300 एम एम के होते हैं। उसके बाद नीचे हमने फाउंडेशन डाल दिया, ये जो हमारी फाउंडेशन होती है one ratio four ratio eight की, और उसके ऊपर 50 एम एम की होती है। ये कितने की, 50 एम एम की बेस कंक्रीट होती है जो one ratio two ratio four की होती है। और ये कितने की होती है, ये हमारी 100 की होती है जो फाउंडेशन कंक्रीट होती है ये। और इस प्रकार से जो हमारा सेक्शनल एलिवेशन है ये भी क्या होता है, कंप्लीट होता है। तो ये मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार फिर से पूरा जो हमारा, और इस प्रकार से जो हम लोगों का पूरा कंप्लीट हुआ जो सेक्शनल एलिवेशन और प्लान है किसका, Manhole का। मैं एक बार आपको पूरा दिखा देता हूं। ये, ये आपको दिखाई दे रहा है पूरा जो Manhole है। तो स्टूडेंट्स अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें तथा बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे आपको किसी भी नए वीडियो का नोटिफिकेशन प्राप्त हो होता रहे। Thank you.